स्वागत है दोस्तों आप सभी का यूपी टीजीटी और पीजीटी 2022 के संबंध में सूचनाएँ हैं, अपडेट कर देते हैं हम आपको। जो चर्चाएँ चल रही हैं, क्या वो कितनी सही हैं, कितनी गलत हैं, आप इस बारे में आपसे बातचीत करनी है और नई भर्ती टीजीटी पीजीटी की कब तक आने की संभावना है, इस संबंध में बात करेंगे। देखिए, नया शिक्षा सेवा चयन आयोग अपने गठन के बिल्कुल अंतिम दौर में चल रहा है। आपको जनवरी में पूरा आयोग मिलेगा और जो भी चीज़ रहेगा, कार्यक्रम रहेगा, वो मैंने अपने वीडियो में बताया हुआ भी है और मैं फ़िलहाल बता देता हूँ कि एक अच्छी खासी आपको टीजीटी पीजीटी 2024 में नई वैकेंसी देखने को मिलेगी, अच्छे खासे पदों में देखने को मिल सकती है। आ, मैं आपको बता सकता हूँ कि बीस हज़ार प्लस ही पद आपको मिलेंगे नई टीजीटी पीजीटी वैकेंसी के लिए। और अब बात करते हैं टीजीटी पीजीटी 2022 की जो अपडेट आ रही है कि क्या परीक्षा रद्द हो जाएगी। तो दोस्तों, सरकार की मंशा थी, लेकिन अब जो सुनने में आ रहा है कि आपकी परीक्षा रद्द नहीं हो रही है और आपकी परीक्षा नया शिक्षा सेवा चयन बनने के बाद पहली प्राथमिकता होगी कि यूपी टेट की परीक्षा कराई जाए, उसके बाद दूसरी प्राथमिकता होगी कि 2022 का टीजीटी पीजीटी है ये कराया जाए। दोस्तों, आपको मैं सूचित कर दूँ कि एक बहुत सारा प्रश्न पूछा जा रहा है कि जीएस क्या 2022 के टीजीटी पीजीटी में पूछा जाएगा या नहीं पूछा जाएगा। देखिए, जीएस का जो प्रकरण है, मैं आपको स्पष्ट रूप से बता दूँ, 2022 के टीजीटी पीजी पीजीटी के एग्ज़ाम में आपसे नहीं पूछा जाएगा। नई वैकेंसी टीजीटी पीजीटी की आएगी, उसमें जीएस पूछा जाएगा, पूरा पैटर्न बदल जाएगा आपका नई वैकेंसी के लिए। दोस्तों, आप तैयार रहिए, क्योंकि ये भी मुझे सुनने में आ रहा है कि ये भी पता चला है कि आपका जो पेपर है वो चुनाव के बाद होने की संभावनाएँ ज़्यादा लग रही हैं। और चूँकि फरवरी में एक बहुत बड़ी भर्ती पुलिस की कराने जा रहे हैं, जिसमें से करीब तीस लाख के आसपास आवेदन आ सकते हैं या फिर उससे भी ज़्यादा आ सकते हैं, क्योंकि आयु सीमा बढ़ाई गई है और आरओ का भी पेपर है और कई सारे पेपर होंगे इसी चुनाव के समय। और अगली मैं अपडेट दूँगा तो आप लोग कृपया चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वो सुपर टेट से संबंधित होगी, तो वो मैं अगले वीडियो में बनाने वाला हूँ। तो इसके लिए फ़िलहाल आपके जो मित्र बंधु जो देख रहे हैं यूट्यूब चैनल, अपनी प्रतिक्रियाएँ भी दीजिएगा कि क्या हो सकता है। और अगर परीक्षा को रद्द किया जाता है टीजीटी पीजी 2022 में, तो ये कहीं तरह से मुझे नहीं लगता है कि ऐसा होगा। अगर रद्द करेंगे तो नए विज्ञापन में इन पदों को जोड़ेंगे और उससे क्या होगा, फिर पैटर्न बदला हुआ आपको दिखेगा। लेकिन इसकी संभावनाएँ पूरी तरीके से नहीं है। आपकी संभावना ये है कि आपको पुराने पैटर्न पे भी पे ही आपको एग्ज़ाम देना पड़ेगा। ठीक है, जीएस नहीं पूछा जाएगा। जय हिंद, जय भारत।